हेलो दोस्तों, good morning, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों आज सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें कि हम लोग कवर करने वाले हैं आपके लास्ट टाइम रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट One Liner question type के, सिर्फ एक एक लाइन में आपको क्वेश्चन मिलेगा, आंसर मिलेगा। ढाई सौ क्वेश्चन आपके इस प्रकार के कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि एक मैंने आपकी पूरी अलग से प्लेलिस्ट भी बना दी थी, जिसमें कि पंद्रह सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि ऑल सब्जेक्ट के मिलाकर कराए जाने थे, जिसमें कि आपके पर्यावरण के ढाई सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। और आज की क्लास में कम से कम समय में आपके आगे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग कवर करेंगे। आप लोग भी अंत तक देखिएगा और याद करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, और पिछले पार्ट्स को पूरी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जरूर मिलेंगे और ऐसे ही क्वेश्चन निश्चित मानिए आपके एग्जाम में भी ज़रूर पूछे जाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन से। दो सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन, आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पूर्ण सूर्य ग्रहण जो होता है इसकी अवधि अधिकतम कितनी होती है, यानी कि अधिकतम स्थिति या अवधि इसकी कितनी होती है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों पूर्ण सूर्य ग्रहण जो होता है इसकी अवधि की बात करें तो आठ मिनट इसकी अधिकतम स्थिति होती है। कितनी होती है? आठ मिनट पूर्ण सूर्य ग्रहण की स्थिति, याद कर लीजिएगा। अगला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत इजी है, लेकिन सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस में से एक है, सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण कब होता है? तो देखिए जब सूर्य ग्रहण की बात होगी तो ये अमावस्या को होता है, और जब चंद्र ग्रहण की बात होगी तो ये पूर्णिमा को होता है। दोनों बातों को याद रखिएगा। अमावस्या कब होती है इतना तो आप लोगों को मालूम ही होगा, जब चंद्रमा बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता है, जो काली रात होती है वो अमावस्या की रात होती है, और जब पूरा चंद्रमा गोल दिखाई पड़ता है तो वो पूर्णिमा की रात कहलाती है, और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा पर, सूर्य ग्रहण अमावस्या को होता है। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा और सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो दोस्तों बीस और इक्कीस जून का जो दिन होता है ये सबसे छोटा दिन होता है, दक्षिणी गोलार्ध की बात हो रही है, और सबसे बड़ा दिन इक्कीस बाईस दिसंबर का होता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि पूरा दिन जोड़ा जाएगा एक से दूसरा दिन, इस वजह से बीस से इक्कीस जून का जो होता है, बीस जून या इक्कीस जून, इनमें से कोई एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस वजह से दोनों चीज़ें आपको बता देंगे, कंफ्यूज मत होना। उत्तरी गोला दक्षिणी गोलार्ध की बात होगी तो सबसे छोटा है बीस से इक्कीस जून और सबसे बड़ा है बीस इक्कीस से बाईस दिसंबर। अब बात करते हैं उत्तरी गोलार्ध की, तो दोस्तों उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा और सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो इक्कीस से बाईस दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है और बीस से इक्कीस जून जो होती है ये सबसे बड़ा दिन होता है। आप लोगों को मालूम होगा, हम लोग इंडिया जो है अपना एशिया जो है ये उत्तरी गोलार्ध के अंतर्गत आता है, और उत्तरी गोलार्ध में आपको मालूम है गर्मियाँ कब पड़ती हैं, जून में सर्वाधिक गर्मी पड़ती है, तो उसी समय दिन जो होता है सबसे बड़ा होता है। इक्कीस जून मेनली आपका सही आंसर माना जाता है, और बाईस दिसंबर को दिन जो होता है सबसे छोटा होता है, जिस दिन आप लोगों का यूपी टेट का पेपर होने वाला है। इस प्रकार से आप लोग याद कर सकते हैं।
उत्तरी गोलार्ध की बात होगी तो सबसे छोटा दिन जब आपका यूपी टेट का पेपर होगा तब होता है। इस प्रकार से आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छी ट्रिक मैंने आपको बता दी है। अगला क्वेश्चन है, दोपहर की छाया कब सबसे छोटी होती है? तो 21 जून को दोस्तों दोपहर की छाया जो होती है वो सबसे छोटी दिखाई देती है। कब? 21 जून को। अगला है, माउंट सेंट हेलेंस को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों द फ्यूजी ऑफ अमेरिका, इसका दूसरा नाम है माउंट सेंट हेलेंस। दोनों नाम याद कर लीजिएगा, फ्यूजी ऑफ अमेरिका, दूसरा नाम है माउंट सेंट हेलेंस। किसको भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं आपको पहले भी करा चुका हूँ, भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों स्ट्राम्बोली। ये एक सुसुप्त ज्वालामुखी है, स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी, और ये आपके भूमध्य सागर के प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, निश्चित आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। और ये दोस्तों अगर पूछा जाए कि ये ज्वालामुखी स्थित कहाँ पर है, तो आपका आंसर होगा दोस्तों इटली में। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी के अंतर्गत आता है जो कि इटली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब और किसके द्वारा मानी जाती है? तो दोस्तों यहाँ थोड़ा करेक्शन करना है आप लोगों को। देखिए सबसे पहले सन तो सही दिया गया उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में, बात कहाँ की हो रही? इंडिया की हो रही। तो हरित क्रांति यहाँ पर उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में शुरुआत हुई थी, लेकिन शुरुआत की किसने थी? तो दोस्तों ये एम एस स्वामीनाथन ने की थी। भारत में जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं एम एस स्वामीनाथन माने जाते हैं। और जब बात होगी विश्व की तो आपका सही आंसर जो होगा वो स्ट्रॉम वो हो जाएंगे नॉर्मन बोरलॉग। ये है विश्व में हरित क्रांति के जनक और भारत में हरित क्रांति के जनक हैं दोस्तों एम एस स्वामीनाथन। दोनों लोगों के नाम याद कर लीजिएगा, कंफ्यूज मत होना। एक अंक का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट यूपीटेट में हर बार पूछा जाता है। अगला, रबी की बुआई का सबसे उचित समय कौन सा है? रबी, खरीफ, जायद तीन प्रकार की फसलें होती हैं, तो उसमें आपकी रबी की जो फसल होती है इसकी बुआई का सबसे उचित समय कौन सा माना जाता है? तो दोस्तों अक्टूबर से दिसंबर का समय जो होता है ये रबी की फसल की बुआई के लिए सबसे उचित समय माना जाता है। और अगर इसकी प्रमुख फसलों की बात की जाए तो इसमें आपकी आ जाती है गेहूँ हो गया, आलू हो गया, इसके बाद सरसों हो गई और चना हो गया। ये प्रमुख फसलें हैं जो कि आपके रबी की फसलों के अंतर्गत आती हैं, इनके नाम याद कर लीजिएगा। अगला, दूध का जो रंग सफ़ेद होता है, सफ़ेद रंग का ही दूध तो आपने देखा होगा, ये किस कारण से होता है, कौन सी चीज़ उसमें पड़ी होती है दूध में कि ये सफ़ेद रंग का दिखाई पड़ता है? तो दोस्तों केसीन इसमें एक पड़ा होता है, एक कह सकते हैं हम लोग रसायन होता है केसीन, जो कि पहले से ही दूध में पड़ा हुआ ही होता है, जिसकी वजह से दूध का रंग जो होता है सफ़ेद दिखाई देता है, सफ़ेद होता है। जैसा कि आपने देखा होगा पत्तियां हरी दिखाई देती हैं, तो वो किसके कारण? क्लोरोफिल होता है पत्तियों में, इसकी वजह से वो हरी दिखाई देती हैं। इसी प्रकार से दूध में केसीन होता है जिसकी वजह से दूध सफ़ेद दिखाई देता है।
अगला, किसकी कमी से पत्तियों का रंग पीला पड़ जाता है? देखिए पत्तियाँ वैसे कैसी होती हैं, हरे रंग की होती हैं, लेकिन आपने देखा होगा कभी कभी पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं, मुरझा जाती हैं बिल्कुल, तो वो नाइट्रोजन की कमी के कारण होती हैं। जब पौधों में पत्तियों में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है तो पत्तियों का रंग जो होता है वो कैसा हो जाता है, पीला पड़ने लगता है। अगला, भारत में जल प्रदूषण कानून किस वर्ष लागू किया गया? तो दोस्तों 1974 में भारत में जल प्रदूषण से संबंधित कानून लागू किया गया था। कब किया गया था? 1974 में, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ जल का वीओडी मान कितना होता है? तो दोस्तों वीओडी एक कह सकते हैं स्वच्छ जल का यूनिट होती है, जो इकाई होती है वो वीओडी कहलाती है, और एक पार्ट पर मिलियन जो है ये स्वच्छ जल का वीओडी माना जाता है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, रंध्रों के खुलते समय कोशिकाओं का पीएच मान कितना होता है? जो रंध्र होते हैं, छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं, उन्हें रंध्र कहा जाता है, और इनके खुलते समय जो कोशिकाएँ होती हैं इनका पीएच मान कितना होता है? तो इनका पीएच मान दोस्तों 7 से 8 होता है, जो कि एक उदासीन पीएच के रूप में जाना जाता है। अगला, वाष्पोत्सर्जन मापी उपकरण का नाम बताइए। वाष्पोत्सर्जन जो मापने का उपकरण होता है, नया क्वेश्चन है, पहली बार आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसका नाम है पोटोमीटर। क्या कहते हैं इसको? पोटोमीटर कहा जाता है, जो कि वाष्पोत्सर्जन मापी उपकरण के रूप में जाना जाता है। इसके साथ ही साथ दोस्तों इसी प्रकार के आपके बाल विकास के भी 300 प्रश्नों की सीरीज चलाई जा रही है, जिसमें भी 250 क्वेश्चन करा दिए गए हैं। अगर आपने ना देखे हो तो 1500 क्वेश्चंस की पूरी सीरीज बनी है, लिंक नीचे दिया गया प्लेलिस्ट का, जरूर देख लीजिएगा क्लास के एंड में। और आपको कल शाम को बाल विकास का प्रैक्टिस सेट दिया गया था, सुबह हिंदी साहित्य का दिया गया था, उनको भी जरूर देखते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस लकड़ी का प्रयोग क्रिकेट के बल्ले बनाने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों विलो लकड़ी जो होती है इसका प्रयोग क्रिकेट का जो बैट होता है, बल्ला जो होता है, उसे बनाने के लिए किया जाता है। मजबूत होता है, टिकाऊ रहता है। अगला क्वेश्चन है दो सौ सड़सठ नंबर, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों कहाँ पर है? कानपुर में स्थित है भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, सभी लोगों को मालूम होगा। और इसके साथ ही साथ दोस्तों अनुसंधान संस्थान पर आधारित आपकी पूरी एक अलग से क्लास लेकर आए थे, जिसमें लगभग 50 अनुसंधान संस्थान आपको याद करा दिए थे। अगर आपने ना देखी हो तो लिंक नीचे दे देंगे, या यूपीटेट 2019 प्लेलिस्ट में जाकर सभी क्लासेस को देख लेना। अगला, केंद्रीय आलू संस्थान कहाँ स्थित है? ये शिमला में स्थित है, हिमाचल प्रदेश में। केंद्रीय आलू संस्थान कहाँ पर है? शिमला में स्थित है। अगला, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर है? नई दिल्ली में। अगला, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है दोस्तों? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में कहाँ पर है? देहरादून में स्थित है।
तो इतना याद होगा आपको, वन अनुसंधान अनुसंधान देहरादून जगह का नाम याद कर लेना। अगला है केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कटक उड़ीसा में स्थित है। क्या है ये चावल अनुसंधान संस्थान है जो कि कटक उड़ीसा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये मैसूर में स्थित है, मैसूर यानी कि कर्नाटक में खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान। अगला क्वेश्चन है हॉकी स्टिक जो बनाई जाती है किस लकड़ी की बनाई जाती है? तो ये मोरस एल्बा लकड़ी होती है, उसकी हॉकी की स्टिक बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है रिएक्टर स्केल का आविष्कार किसने किया था? सबसे पहले तो आपको मालूम होना चाहिए रिएक्टर स्केल या रिएक्टर पैमाना होता क्या है। तो दोस्तों भूकंप जो मापा जाता है उसका जो स्केल होता है वो भूकंप रिएक्टर कहलाता है, रिएक्टर पैमाना कहलाता है और ये भूकंप मापी के द्वारा मापा जाता है। इसका आविष्कार 1935 में चार्ल्स एफ रिक्टर ने किया था। किसने किया था? चार्ल्स एफ रिक्टर ने रिक्टर स्केल का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन है, और आज आज हम लोग यहीं तक के क्वेश्चंस को देखेंगे। बाकी क्वेश्चंस जो लगभग आपके 25 क्वेश्चंस और बचे हैं जो कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में कम से कम समय में कवर कर लेंगे। तब तक आपके लिए अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को भी तैयार कर लिया जाएगा। तो एक एक क्वेश्चन को याद जरूर कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों एक लिंक नीचे दिया गया है जिसमें आप लोग अमेजोन से मेरे द्वारा तैयार की गई बुक्स को ऑर्डर कर सकते हैं, आज ही खरीद सकते हैं। तो दो बुक्स हैं, दोनों के लिंक नीचे दिए गए हैं, उन लिंक्स पर जाकर आप लोग आज ही बुक्स को खरीद लीजिएगा और अपनी पूरी तैयारी अच्छे से करते रहिएगा। दोनों के लिंक दिए गए, एक बाल विकास की और एक 1600 क्वेश्चंस की बुक है जो कि आपके शिक्षक भर्ती के लिए सबसे सिलेक्टेड क्वेश्चंस के लिए तैयार की गई है, तो तैयार कर लीजिएगा। अब अगला और अंतिम क्वेश्चन है, वर्तमान में संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो दोस्तों किलायू ज्वालामुखी है जो कि अमेरिका के हवाई द्वीप में स्थित है। ये विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है इस समय का, याद कर लीजिएगा। अब आपको ये तीन ज्वालामुखी और दिख रहे हैं, इतना और पढ़ लेते हैं फिर आज की क्लास को एंड करते हैं। तो इसमें सबसे पहले दिया गया कोटोपैक्सी, कोटोपैक्सी है, एटना है, फ्यूजियामा है, ये सभी सक्रिय ज्वालामुखी हैं। इसके पहले एक अभी ऊपर भी आपको सक्रिय ज्वालामुखी बताया था, स्ट्राम्बोली, जिसे कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं, इटली में स्थित है। अब कोटोपैक्सी ज्वालामुखी कहाँ पर है? ये स्थित है दक्षिण अमेरिका के तो जगह का नाम है दोस्तों इक्वाडोर, जो कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के अंतर्गत आता है। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी वहाँ स्थित है। दूसरा एटना या माउंट एटना के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये भूमध्य सागर के सिसिली के पूर्व तट पर स्थित है। और दूसरा आपका स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी जो है ये भी सिसिली में ही स्थित है, जो कि इटली में आता है, इसलिए इटली के अंतर्गत सिसिली आता है, वहाँ पर स्थित है। अगला है आपका फ्यूजियामा, जो कि जापान में स्थित है। तीनों आपके सक्रिय ज्वालामुखी हैं, नाम याद कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा आज की क्लास के क्वेश्चंस आपको कैसे लगे, क्लास कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। आज की क्लास में आपको बताना है भारतीय ड्रग्स अनुसंधान संस्थान जो है दवा अनुसंधान संस्थान कहते हैं या ड्रग्स अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर अधिक से अधिक संख्या में आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है, ताकि मुझे पता चलता रहे आप लोग को जितना पढ़ाया गया याद है या नहीं है। अगर नहीं याद है तो अभी जाकर नीचे लिंक में जाकर के उस क्लास को ज़रूर देख लीजिएगा। इसके अलावा अन्य भी चैप्टर वाइज क्लासेस के लिंक दिए गए हैं, वहाँ पर उन क्लासेस को भी देखते रहिएगा। तो आज की क्लास के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास पसंद आए तो लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करना मत भूलें। अगली क्लास में शाम को मिलेंगे हम लोग हिंदी के important selected top thirty questions के साथ। जरूर तैयार रहिएगा, तैयारी करते रहिएगा। Thank you दोस्तों।